से गही हैं कि यह ने उपन करते हैं 500 निच्छ कॉल संवाइश निच्छ नुचर फोर्फ वाइस जाती वाइस क Means कि निचीज नहीं है है वो बिनिफेशल है लेकिन अगर हम मेक्टेरिय पे बात खालें तो कुछ हाम्फुल और बिनिफेशल मेक्टेरिय हैं लेकिर वाइन से नहीं रीजिन क्या है या वाइन वाइन सब्सक्राइए क्यों वो या तो किपसूल होता है या उन वाइरिस इस कूपर एंवल अपायर जाता है या उन वाइरिस इस मूपर कोट होता है जो कि इस तरह पुर्टीन से बना ह pakा है वो पुर्टीन जो है दे किनाट बाइंड वेड्स हास्ट अम्यून सिस्टम के साथ जो कि वो बाइंड नहीं हो रहा तो वो कैसे निकलना इसके लिए की फार्म पार्टिकल इंट्रो हो चुकी है इस होज से बच जाते हैं दुसरी है था को के लिए यह था है हमारी बाड़ी के अंदर macrophages पाया जाते हैं और यह निउ्ट्रो फेल्स पाया जाते हैं यह macrophages और यही निउ stabilize वो फेल्स करते हैं, कि वो किसी भी रिपाटीजंस, इंक्लूडिंग विक्टेरिया, इनकी फेगोस अटोसिस कर दे। लेकिन वो वाइरस इस इतने स्ट्रॉंग होते हैं, कि हमारा जो अम्यून सिस्ट्म है, वो फेल हो जाता है। क्योंकि पास ऐसे वाइरसिज हैं कि वो इत्हाई ही स्ट्रॉंग वाइरसिज है तो उनके वज़े से वो हमारी आम्यून सिस्ट्रम नहीं कर पाता है और तीसरे वज़ा यह है कि वाइरसिज जो है वो म्यूटेंट ज्यादा बनाती है स्ट्रॉंग के वज़े से इनके लिए कोई हास इसनकी विक्सीन नहीं बनाए जा सकती है इसके अगेंस जो है कोई हमारे साथ विडिकेशन ही एफेक्ट जो वज़ा कि यह अगर आप एक विक्सीन वाइरस के लिए बना दे कुछ ही लंगों बाद यह रिकांबिनीशन कर लेत इनके आप लिक्साय स्वास्ट कर लेता है इसे व Всемट को आइस खैस को नहीं किया जाता है अगर वाइरसरिय में आटक करता है लेती है और इंटर कर लेता है दुसरा हम डिसक्ऽ करते हैं हास्ट वाइरस एंग पास्ट वाइरिस इंडे हास में हम यह डिसकास करते हैं कि गिन्ष एक वाईरिस हास बाडी से क्यास करते हैं अगर आफ यूमन की भाद कर देजंड वो अकर वाईरिस एच-आइवी ہے कि वाईरिस एच-आइवी है कि हम इंटर ओक यह एडस कास कर सकता है, acquired immunodeficiency syndrome, लेगर अगर ही hepatitis A virus है, तो बाड़ी में इंकर होपी ही hepatitis A कास करेगा, अगर hepatitis B virus है, the hepatitis B कास करेगा, अगर hepatitis C virus है, hepatitis C कास करेगा, या इसके लाबा, अगर polio virus बाड़ी में इंकर हुआ, तो polio cast करेगा, इसी तरह अगर हम T-V virus की बाड़ी की बाड़ी में इंकर होपी है, तो इसकी mosaic and mortis condition कारवार कर लीती है, तो कहने का मत्तल यह है, कि कोई भी virus अगर किसी भी हॉस्क बाड़ी में इंकर होती है, तो उसके अंदर यह infection, यह disease जो है, वो पास कर लेती है, तो अब हम यहां पे विक्टीरिय की बाड़ कर लेती है, क्योंकि इवर इस virus से कोई भी living organism नहीं मर सकती है, चाहिए वो इंसान है या कोई दूसरे animals है, या कोई plant वायरा है, तो वो भी जो है, और इवर विक्टीरिय जो है, वो भी इस से बन सकता है, विक्टीरिय पी भी आटाइक कर सकता है, विक्टीरिय की अगर हम life cycle की बाड़ कर लें, तो विक्टीरिय हमारे पास दो टाइप्स की life cycle है, कि वहां पी अपना पूरी प्रोडूस कैसे का रहा है, आप विक्टीरियो फीज की अगर बाद हो जाए, लाइफ शाइकल आफ बिक्टीरियो फीज की अगर हम बाद कर लें, तो पहले कि हमें पता होना चाहिए कि वाट इस मीन बाई बिक्टीरियो फीज, तरह कि यह बिक्टेरियों फेश असल में एक ग्रीक वर्ड है जिसमें बिक्टेरियों हम बिक्टेरिया की इटरब इस्तिमाल करते हैं और फेश हम कहते हैं एटर को को है को इस बिक्टेरिया एतर बिक्टेरिया एटर और टो मैं इसतों दो नाइसमों में इसको थो जुख सांफिस ने डिफेंट हैंच में डिसक्रस्ट किया ये इस को अने सूधिक याट आ नावड य तैंन उनर एक तोश की पस्ता जिपाइज की इ। तो बिटेरी की पॉपुलेशन डिसेपीर होती थी। गाय होती थी। जब उसमें इसकी वेग्राउंड श्टिरी क्या तो उसको मताचले है कि असलमें एक वाइरस तो है वो इसमें आटाइक करता है। सो अटाइसमें या अबसर्फिंस मीजक कोई भी वायरस जब हो किसे हास बाडी के साथ अटाज हो जाता है तो उसका अबसर्फ कि पर तो पर वो कडि़ डिगया लेता है जाता है। कि उसकी जो काट्रोल में रे आता है तो उसके बाद आपनी रिप्लीकीशन इस्टार्ट कराने रिप्लीकीशन के बाद आप उसको फिर एसम्बल कर लेता है और करने के लाद मीड कि बांट इसके पॉप परिडिये हो उसकी लाइसे का दे तो कह सकते हैं कि यह देफरेंट स्टेजे या झसिके का यह सरा नाम है है पीवन हुआ पीटू हुआ या लेबड़ा वाइस हुआ यह वाइस है यह वाइस टारे कि लाइफ साइट करते हैं यह यह क्वाइब करें कि यह वाइब एक बेग्टिरिया है और विक्टिरिया जहे हमने प्ड़ाव भाए कि बीक्टिरिया को मुरिन से बना नहां होता है इंज्ट बाइब इंड इंटीड के अपनीश नाओए उसके बाद है उसके बाद है पर इसकी सिल मेंबरेन होती है और से इंसाइड जो है कि इसका सैटो ब्लासम है इसके अरिभ सब्सक्राइब का इन्दर जो है इसकी अपनी सेवंट की इस राइब विक्टेरिया के अब एक वाइरस है विक्टेरियो फेज्ट हमने पड़ा है कि यह 34-200 नियुमीटर होता है इसमें एक हैड है एक मिक है एक कॉलर है और एक टेल है और इसकी टेल में टेल फाइबर्स होते हैं तेल होते हैं इसकी टेल के नदर जया इंजायम होते हैं ऊंडश सीड़ कि उसकी टेड़ में णी आंगे पायर आजाओ रोक यह थिए एंजायम में यह रिएस कार रहता है और यहां में इसकी हैड में dna ब्रिजन होती है क्योंकि विक्टेरियोफेज वायरस विद्टेर पार्ट आपके वो यह निद्टिर इनिद्र हो जाब हो दिये रहे हो इस यहां पे हम निदिसकस कर लिया आपाइस्मेंट रों डिये हैं